राजनीति विज्ञान विषय में आज हम प्रवक्ता राजनीति विज्ञान, सहायक अध्यापक नागरिक शास्त्र, सहायक अध्यापक सामाजिक विज्ञान, यूजीसी नेट, स्टेट सेट और ऐसे सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजनीति विज्ञान के महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। पहला बहुविकल्पीय प्रश्न है, निम्न में से किसका संबंध शीत युद्ध से नहीं है? इसके विकल्प हैं, पहला है फुल्टन भाषण, दूसरा है ट्रूमैन सिद्धांत, तीसरा है मार्शल योजना, चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। जब हम शीत युद्ध की बात करते हैं, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद वर्ष 1945 से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक शीत युद्ध का दौर रहा। इस शीत युद्ध के जो प्रमुख कारण थे उनमें फुल्टन भाषण, चर्चिल का फुल्टन भाषण था। अमेरिका ने टर्की और यूनान के लिए ट्रूमैन योजना चलाई थी और अमेरिका ने पश्चिमी यूरोप की मदद के लिए मार्शल योजना चलाई थी। इसलिए इन तीनों का संबंध शीत युद्ध से है। इसलिए यहाँ पर विकल्प घ उपरोक्त में से कोई नहीं इसका सही उत्तर है। ये तीनों ही फुल्टन भाषण, ट्रूमैन सिद्धांत, मार्शल योजना शीत युद्ध से संबंधित हैं। दूसरा प्रश्न है, संयुक्त राज्य अमेरिका और भूतपूर्व सोवियत संघ के संदर्भ में देतांत यानी कि डेटेंट का तात्पर्य है। इसके विकल्प हैं परस्पर शत्रुता, दूसरा है दोनों के मध्य तनाव में शिथिलता, तीसरा है परस्पर अविश्वास, चौथा है प्रतिस्पर्धा। जब शीत युद्ध चल रहा था, शीत युद्ध के दौरान एक स्थिति ऐसी भी थी जब दोनों के मध्य तनाव में शिथिलता थी। इसी शिथिलता के दौर को हम देतांत यानी कि डेटेंट कहते हैं। यहाँ पर विकल्प ख सही उत्तर है। तीसरा प्रश्न है, राम मनोहर लोहिया किसके समर्थक थे? इसके विकल्प हैं विकेंद्रीकृत समाजवाद, साम्यवाद, श्रेणी समाजवाद, फेबियन समाजवाद। जब हम राम मनोहर लोहिया की बात करते हैं, राम मनोहर लोहिया समाजवादी नेता थे और उन्होंने डिसेंट्रलाइज्ड सोशलिज्म यानी कि विकेंद्रीकृत समाजवाद का समर्थन किया था। विकल्प को इसका सही उत्तर है। चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस प्रशासकीय अभिकरण के पास कार्य संपादन का एकाधिकार है? इसके विकल्प हैं सूत्र अभिकरण, स्टाफ अभिकरण, सहायक अभिकरण, उपरोक्त में से कोई नहीं। हम जानते हैं कि लोक प्रशासन में लाइन एंड स्टाफ एजेंसीज होती हैं। लाइन एजेंसीज को हम मुख्य एजेंसी मानते हैं और कार्य संपादन का एकाधिकार उन्हीं के पास होता है। यहाँ पर विकल्प को सूत्र अभिकरण यानी कि लाइन एजेंसी जो है वह प्रशासकीय अभिकरण है जिनके पास कार्य संपादन का एकाधिकार होता है। लाइन एंड स्टाफ एजेंसी का जो कॉन्सेप्ट लिया है वह मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन से यानी कि सैन्य प्रशासन से लिया गया है। विकल्प को इसका सही उत्तर है।
पांचवा प्रश्न है, न्यायिक पुनरावलोकन यानी कि जुडिशियल रिव्यू की शक्ति प्राप्त है। इसके विकल्प हैं संसद को, उच्च न्यायालय को, सर्वोच्च न्यायालय को, सर्वोच्च न्यायालय व उच्च न्यायालय दोनों को। जब हम जुडिशियल रिव्यू की बात करते हैं, न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति भारतीय संविधान के अनुसार हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों को है। यहाँ पर विकल्प घ, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों सही हैं। छठा प्रश्न है, भारत के संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा एक मूल कर्तव्य नहीं है? इसके विकल्प हैं, पहला है लोक निर्वाचन में मतदान करना, दूसरा है वैज्ञानिक मनोभाव का विकास करना, तीसरा है सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना, चौथा है संविधान से आबद्ध रहना और इसके आदर्शों का सम्मान करना। जब हम भारतीय संविधान के मूल कर्तव्य यानी कि फंडामेंटल ड्यूटी की बात करते हैं तो भारतीय संविधान में बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा मूल कर्तव्य जोड़े गए थे। उस समय इनकी संख्या 10 थी, वर्तमान में इनकी संख्या 11 है। यहाँ पर वैज्ञानिक मनोभाव को विकसित करना, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना और संविधान से आबद्ध रहना और इसके आदर्शों का सम्मान करना ये मूल कर्तव्य में शामिल है, लेकिन लोक निर्वाचन में मतदान करना यह मूल कर्तव्य नहीं है। इसलिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है लोक निर्वाचन में मतदान करना। सातवां प्रश्न है, स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी हैं, यह मत किसका था? इसके विकल्प हैं लॉर्ड एक्टन का, टी एच ग्रीन का, हेरोल्ड जे लास्की का, ई बार्कर का। स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी हैं, यह मत लॉर्ड एक्टन का है। विकल्प क इसका सही उत्तर है। आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? यहाँ पर किताबों के नाम दिए हैं और उनसे संबंधित विचारक दिए हैं, हमें बताना है कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। पहला है Karl Marx, the poverty of philosophy, दूसरा V I Lenin, state and revolution, तीसरे Joseph Stalin, wage labour and capital, चौथे हैं Frederick Engels, origin of family, private property and the state. जब हम द पॉवर्टी ऑफ फिलोसफी की बात करते हैं तो यह कार्ल मार्क्स के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। State and revolution V I Lenin ने लिखी है। वेज लेबर एंड कैपिटल पुस्तक स्टालिन की नहीं है, यह पुस्तक कार्ल मार्क्स ने अठारह सौ उनपचास में लिखी थी। यहाँ पर विकल्प घ Frederick Engels origin of family private property and the state ये भी सही है। तो यहाँ पर विकल्प क, विकल्प ख और विकल्प घ तो सही सुमेलित है, लेकिन विकल्प ग सही सुमेलित नहीं है। आप इस किताब को नोट कीजिएगा कि वेज लेबर एंड कैपिटल पुस्तक कार्ल मार्क्स ने अठारह सौ उनपचास में लिखी थी। नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय हित को विश्व राजनीति का अंतिम और निर्णायक तत्व मानता है? इसके विकल्प हैं Hans Morgenthau, V V Dyke, Joseph Frankel, Paul Shivery. राष्ट्रीय हित को विश्व राजनीति का अंतिम और निर्णायक तत्व मानने वाला विचारक यथार्थवादी विचारक हंस मार्गेंथाउ हैं। उनकी प्रसिद्ध पुस्तक पॉलिटिक्स अमंग नेशन उन्होंने लिखी, जिसमें वह राष्ट्रीय हित को विश्व राजनीति का अंतिम और निर्णायक तत्व मानते हैं।
दसवां प्रश्न है, भारत के सर्वोच्च विधि अधिकारी निम्न में से किसे माना जाता है? इसके विकल्प हैं भारत के मुख्य न्यायाधीश, कानून एवं न्याय मंत्री, भारत का महान्यायवादी, उपरोक्त में से कोई नहीं। भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी जो होता है वह भारत का महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया होता है। भारत सरकार का किसी भी न्यायालय में पक्ष रखने के लिए भारत का न्यायवादी महान्यायवादी जाता है और कभी भी यह भारत सरकार के खिलाफ कोई केस नहीं लड़ता है। यह व्यक्तिगत केस भी लड़ता है, लेकिन कभी भी यह भारत सरकार के खिलाफ केस नहीं लड़ेगा। यहाँ पर विकल्प ग इसका सही उत्तर है। ग्यारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन गांधी दर्शन से संबंधित है? इसके जो कूट दिए नीचे वो नीचे दिए हैं, ऊपर चार जो है कथन दिए हैं, न्यायिकता, नई तालीम, हिजरत, सर्वोदय। जब हम महात्मा गांधी के गांधीवादी दर्शन को पढ़ते हैं तो उन्होंने न्यायिकता, ट्रस्टीशिप, बेसिक एजुकेशन, नई तालीम, हिजरत और सर्वोदय, इन चारों की बात की थी। इसलिए यहाँ पर विकल्प घ एक दो तीन चार इसका सही उत्तर है। बारहवां प्रश्न है, भारत के निर्वाचन आयोग का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? इसके विकल्प हैं अनुच्छेद 324, अनुच्छेद 325, अनुच्छेद 322, अनुच्छेद 323। भारत का इलेक्शन कमीशन एक संवैधानिक संस्था है और इसका उल्लेख अनुच्छेद 324 में किया गया है। विकल्प को इसका सही उत्तर है। तेरहवां प्रश्न है, निम्न में से किस लेख का अर्थ होता है हम हुक्म देते हैं, we command. इसके विकल्प हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, अधिकार परीक्षा, उत्प्रेषण। हम आदेश देते हैं, we command जो है, लेख जो है वह परमादेश का है, यानी कि यहाँ पर विकल्प को परमादेश इसका सही उत्तर है। चौदहवां प्रश्न है, लेजस फेयर का सिद्धांत किससे प्रभावित था? इसके विकल्प हैं स्वतंत्रता के सकारात्मक विचार से, स्वतंत्रता के नकारात्मक विचार से, उपरोक्त दोनों से, उपरोक्त में से कोई नहीं। जब हम लेजस फेयर की बात करते हैं तो लेजस फेयर का मतलब होता है हस्तक्षेप का सिद्धांत। यह सिद्धांत स्वतंत्रता के नकारात्मक विचार से प्रभावित है, यानी कि यहाँ पर विकल्प का सही उत्तर है। पंद्रहवां प्रश्न है, किस वर्ष भारत और पाकिस्तान शंघाई कॉपरेशन संगठन के पूर्ण सदस्य बने? इसके विकल्प हैं वर्ष 2015, वर्ष 2019, वर्ष 2018, वर्ष 2017। भारत और पाकिस्तान को शंघाई कॉपरेशन संगठन का जो सदस्य बनाया गया था, पूर्ण सदस्य, वह वर्ष 2017 में बनाया गया था। विकल्प घ इसका सही उत्तर है। सोलहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा जोड़ा गलत है? यहाँ पर संस्थानों के नाम है, उनसे संबंधित उनके स्थान दिए हैं, हमें बताना है कि कौन सुमेलित नहीं है। पहला है लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशिक्षण संस्थान, जिसे हम एलबीएस कहते हैं, यह मसूरी में है, यह बिल्कुल सही है। दूसरा एडमिनिस्ट्रेशन स्टाफ कॉलेज हैदराबाद, यह भी बिल्कुल सही है। तीस-, तीसरा है रेलवे स्टाफ कॉलेज अहमदाबाद, ये गलत है, रेलवे स्टाफ कॉलेज बड़ोदरा में है। चौथा है सचिवालय प्रशिक्षण एवं प्रबंध संस्थान नई दिल्ली, यह भी सही है। तो यहाँ पर जो रेलवे स्टाफ कॉलेज है यह बड़ोदरा में स्थित है।
सत्रहवां प्रश्न है, मौलिक अधिकारों के कार्यान्वयन का को निलंबित करने का अधिकार किसको है? इसके विकल्प हैं संसद को, सर्वोच्च न्यायालय को, राष्ट्रपति को, प्रधानमंत्री को। मौलिक अधिकारों के कार्यान्वयन कार्यवाहन को निलंबित करने का जो अधिकार है वो भारत के राष्ट्रपति को है। यहाँ पर विकल्प ग राष्ट्रपति इसका सही उत्तर है। अठारहवां प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से सही मिलान कीजिए। सूची एक में विचारकों के नाम है, सूची दो में उनसे संबंधित विचारधारा है। पहला विचारक है एडमंड बर्क, दूसरे है रॉबर्ट नॉजिक, तीसरे जेरेमी बेंथम, चौथे अल्सदेयर मैकिंटायर। जब हम एडमंड बर्क की बात करते हैं, एडमंड बर्क रूढ़िवादी विचारक हैं। रॉबर्ट नॉजिक को हम इच्छा स्वतंत्रवाद नव उदारवादी विचारक कहते हैं। जेरेमी बेंथम उपयोगितावादी विचारक हैं और मैकेंटायर जो है वह समुदायवादी विचारक हैं। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही कोट है तीन दो चार एक है। इनको आप नोट कीजिएगा अपनी नोटबुक में। उन्नीसवां प्रश्न है, मार्टिन कैप्लॉन के अनुसार शक्ति संतुलन व्यवस्था की सर्वाधिक संभावित परिणति होगी। इसके विकल्प हैं अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था, दूसरा है ध्रुवीय व्यवस्था, तीसरा है द्विध्रुवीय व्यवस्था, चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। मार्टिन कैप्लॉन के अनुसार जो पावर ऑफ बैलेंस है यानी कि शक्ति संतुलन का की व्यवस्था है वो सर्वाधिक संभावित होगी द्विध्रुवीय व्यवस्था की परिणति से। यहाँ पर विकल्प गौ सही उत्तर है। बीसवां प्रश्न है, रिपब्लिक राजनीति पर लिखा गया ग्रंथ होने के बजाय शिक्षा शास्त्र पर लिखा गया समस्त युगों का सर्वोत्तम ग्रंथ है। यह टिप्पणी किसने की थी? इसके विकल्प हैं अरस्तु, बौदा, T S Green, J J Rousseau. Republic को राजनीति पर लिखा हुआ सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ मान न मानकर शिक्षा पर लिखा हुआ सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ मानने वाला विचारक जीन जैक्स रूसो यानी कि जे जे रूसो हैं। विकल्प घ इसका सही उत्तर है। इक्कीसवां प्रश्न है, जब वार्षिक केंद्रीय बजट लोकसभा के द्वारा पारित नहीं होता है तो, यानी कि जब केंद्र सरकार बजट लोकसभा में लाई और वह पारित नहीं होता है तो क्या होगा? इसके विकल्प हैं, बजट में संशोधन किया जाता है और पुनः प्रस्तुत किया जाता है, दूसरा है बजट को राज्यसभा के सुझाव के लिए संदर्भित किया जाता है, तीसरा है केंद्रीय वित्त मंत्री को त्यागपत्र देने के लिए कहा जाता है, चौथा है प्रधानमंत्री अपनी मंत्रिपरिषद का त्यागपत्र प्रस्तुत करता है। जब वार्षिक केंद्रीय बजट भारतीय संविधान का 102 एनुअल फाइनेंशियल रिकॉर्ड हम इसको बोलते हैं, 112 के तहत बजट शब्द कहीं पर भी संविधान में नहीं है, उसकी जगह पर वार्षिक वित्तीय विवरण दिया है। तो जब बजट लोकसभा में पास नहीं होता है, इसका मतलब है कि सरकार को सदन में बहुमत नहीं है, तो इस स्थिति में प्रधानमंत्री अपनी मंत्रिपरिषद का त्यागपत्र प्रस्तुत करता है। तो यहाँ पर विकल्प घ प्रधानमंत्री अपनी मंत्रिपरिषद का त्यागपत्र प्रस्तुत करता है, सही है। ठीक इसी तरह से राज्य में भी होता है, जब मुख्यमंत्री के जो है ऐसा लगता है कि बजट पास नहीं हुआ तो मुख्यमंत्री और उसकी मंत्रिपरिषद भी त्यागपत्र प्रस्तुत करेगी। हाल ही में आपने हिमाचल प्रदेश में देखा होगा कि वहाँ पर बजट प्रस्तुत होने पर कांग्रेस की सरकार ने बहुमत सिद्ध किया, तो इससे स्पष्ट है कि आप वहाँ पर मुख्यमंत्री और उसकी मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि बजट वहाँ पर प्रस्तुत किया गया और वह पास हो गया। इसका मतलब है सरकार को वहाँ पर बहुमत है। बाईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा उत्तम शासन का सार है? इसके विकल्प हैं विधि का शासन और नियमित चुनाव, दूसरा है नियमित चुनाव और नौकरशाही की कमी, तीसरा है विधि का शासन और वैश्वीकरण, चौथा है पारदर्शी और जवाबदेह प्रशासन। जब हम गुड गवर्नेंस यानी कि उत्तम शासन की बात करते हैं तो ऐसी शासन ऐसी शासन व्यवस्था जो ट्रांसपेरेंट हो और अकाउंटेबिलिटी वाली हो, यानी कि पारदर्शी और जवाबदेह प्रशासन को हम उत्तम शासन कहते हैं। यहाँ पर विकल्प घ सही उत्तर है। तेईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इसके विकल्प हैं सत्य की संप्रभुता एम के गांधी, नव मानववाद अरविंद घोष, सर्वहारा की तानाशाही वी आई लेनिन, नव प्रजातंत्र यानी कि न्यू डेमोक्रेसी माओ त्से तुंग। जब हम इनको देखते हैं तो सत्य की संप्रभुता महात्मा गांधी से संबंधित है, नव मानववाद यह गलत है। नव मानववाद यानी कि न्यू ह्यूमनिज्म का कॉन्सेप्ट एम एन रॉय के द्वारा दिया गया है। सर्वहारा की तानाशाही साम्यवादी विचारक कार्ल मार्क्स और लेनिन ने दिया था और नव प्रजातंत्र यानी कि न्यू डेमोक्रेसी जो है वह माओ त्से तुंग ने दी थी। यहाँ पर विकल्प ख ही सही नहीं है, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ख नव मानववाद अरविंद घोष है। अगला प्रश्न है, किस देश की संसद को संसदों की जननी कहा जाता है? इसके विकल्प हैं ब्रिटेन, संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, भारत। इसका सही उत्तर है ब्रिटेन। ब्रिटेन की संसद को संसदों की जननी कहा जाता है। भारत में जो संसदीय व्यवस्था है वह ब्रिटेन से ही ली गई है। विकल्प को इसका सही उत्तर है। पच्चीसवां प्रश्न है, नेतृत्व के गुणमूलक दृष्टिकोण के प्रणेता हैं। इसके विकल्प हैं आर एम स्टॉगलिल, दूसरा है चेस्टर बर्नार्ड, तीसरे हैं कुंज तथा ओडोनेल, चौथे हैं फिडलर। इसका सही उत्तर है चेस्टर बर्नार्ड। चेस्टर बर्नार्ड ने नेतृत्व के गुणमूलक दृष्टिकोण को प्रतिपादित किया था। छब्बीसवां प्रश्न है, किसने कहा राजनीति को विज्ञान मानना तो छोड़, विज्ञान मानना तो बहुत दूर रहा, यह कलाओं में भी सबसे पिछड़ी हुई कला है। इसके विकल्प हैं मैटलैंड, बक्कल, लिकॉक, गेटल। इसका सही उत्तर है बक्कल। बक्कल ने कहा था कि राजनीति को विज्ञान मानना तो बहुत दूर, यह कलाओं में भी सबसे पिछड़ी हुई कला है। बक्कल, इसको आप याद कीजिएगा। सत्ताईसवां प्रश्न है, भारत के संविधान में समानता का अधिकार पाँच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है, वे हैं। इसके विकल्प हैं अनुच्छेद 16 से 20, दूसरा अनुच्छेद 14 से 18, तीसरा अनुच्छेद 15 से 19, चौथा अनुच्छेद 13 से 17। इसका सही उत्तर है अनुच्छेद 14 से 18। 14, 15, 16, 17, 18, ये पाँच अनुच्छेद जो हैं इक्वलिटी राइट से संबंधित हैं। विकल्प ख इसका सही उत्तर है।
अट्ठाईसवां प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र के किस महासचिव ने उन्नीस में अपनी report an agenda for peace सुरक्षा परिषद को सौंपी? इसके विकल्प हैं कोफी अन्नान, बीबी घाली यानी कि बुतरस बुतरस घाली, कुर्त वाल्दीन यूथांट। इसका सही उत्तर है बीबी घाली ने वर्ष उन्नीस में सुरक्षा परिषद को एन एजेंडा फॉर पीस नामक रिपोर्ट सौंपी थी। उनतीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे अंतर्राष्ट्रीय कानून का जन्मदाता माना जाता है? इसके विकल्प हैं जीन बौदा, ह्यूगो ग्रोसियस, मैक्यावली, उपरोक्त में से कोई नहीं। अंतर्राष्ट्रीय कानून का जो जन्मदाता माना जाता है वह ह्यूगो ग्रोसियस को माना जाता है। विकल्प ख इसका सही उत्तर है। ह्यूगो ग्रोसियस को हम बाह्य संप्रभुता का जनक मानते हैं और अंतर्राष्ट्रीय कानून का जो जन्मदाता है वो भी वही है। तीसवा प्रश्न है, राजनीति विज्ञान समाज विज्ञानों का वह भाग है जिसका संबंध राज्य के आधार और सरकार के सिद्धांतों से होता है। यह किसका वक्तव्य है? इसके विकल्प हैं बिलोबी, सिले, पॉल जेनेट, गार्नर। इसका सही उत्तर है पॉल जेनेट। पॉल जेनेट ने कहा था कि राजनीति विज्ञान समाज विज्ञानों का वह भाग है जिसका संबंध राज्य के आधार और सरकार के सिद्धांतों से होता है। इकतीसवां प्रश्न है, किसने कहा राज्य जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं के निमित्त अस्तित्व में आता है और श्रेष्ठ जीवन के लिए अस्तित्व में बना रहता है? इसके विकल्प में है गार्नर, जीडीएस कोल, मैकियावेली, अरस्तु। इसका सही उत्तर है अरस्तु। अरस्तु ने कहा था कि राज्य जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं के निमित्त अस्तित्व में आता है और श्रेष्ठ जीवन के लिए अस्तित्व में बना रहता है। बत्तीसवां प्रश्न है, राज्यपाल अध्यादेश जारी कर सकता है। इसके विकल्प हैं, पहला है जब भी वो ऐसा चाहे, दूसरा है जब भी मुख्यमंत्री ऐसा करने की सलाह दें, तीसरा है जब कभी भी राज्य विधानमंडल का सत्र जारी न हो और राज्यपाल संतुष्ट हो कि तुरंत कार्य करने की आवश्यकता है, चौथा है जब संघीय सरकार ऐसा करने को कहे। इसका सही उत्तर है जब कभी भी राज्य विधानमंडल का सत्र जारी न हो और राज्यपाल संतुष्ट हो कि तुरंत कार्य करने की आवश्यकता है। यहाँ पर विकल्प को सही उत्तर है। आप जानते हैं भारतीय संविधान में राष्ट्रपति अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश जारी करता है और राज्यपाल अनुच्छेद 213 के तहत अध्यादेश जारी करता है। इन दोनों अनुच्छेदों को आप जरूर पढ़िएगा। तैंतीसवां प्रश्न है, हूवर आयोग ने निम्न में से किस पर आधारित संगठन के निर्माण की सिफारिश की थी? इसके विकल्प हैं प्रयोजन, प्रक्रिया, व्यक्ति, स्थान। इसका सही उत्तर है प्रयोजन। हूवर आयोग 1949 ने संगठन के निर्माण के लिए प्रयोजन के को जो है आधार बनाया था। विकल्प को इसका सही उत्तर है।
चौंतीसवां प्रश्न है, कौन सा देश सेंटो का सदस्य नहीं था? इसके विकल्प हैं यूएसए, तुर्की, यूके, पाकिस्तान। जब हम बात करते हैं सेंटो की, सीटो, सेंटो, वार्सा पैक्ट, नाटो, ये सब शीत युद्ध के दौरान बनाए गए सैन्य संगठन थे। तो जब हम सेंटो की बात करते हैं, इसको हम बगदाद पैक्ट भी बोलते हैं। सेंटो की स्थापना वर्ष 1955 में हुई थी, सबसे पहले आपको याद रखना है। और ये अमेरिकी गुट का या पूंजीवादी गुट का एक सैन्य संगठन था, लेकिन इसमें यूएसए शामिल नहीं था। याद रखिएगा, इसमें यूएसए शामिल नहीं था, इसमें ईरान था, इराक था, पाकिस्तान था, टर्की था, यूके था। तो इसलिए यहाँ पर यूएसए जो है इसमें शामिल नहीं था। इसकी व्याख्या पढ़ सकते हैं। 1955 में इसकी स्थापना की गई थी। ईरान, इराक, पाकिस्तान, टर्की और यूके इसके सदस्य थे। 16 मार्च उन्नीस सौ उनासी में इसे समाप्त कर दिया गया था। पैंतीसवां प्रश्न है, यदि भारत के राष्ट्रपति को अपना पद त्यागना हो तो उसे पदत्याग का अपना पत्र संबोधित करना चाहिए। इसके विकल्प हैं प्रधानमंत्री को, उपराष्ट्रपति को, मुख्य न्यायमूर्ति को, अध्यक्ष को। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र जो है उपराष्ट्रपति यानी कि वाइस प्रेसिडेंट को देता है। विकल्प ख इसका सही उत्तर है। छत्तीसवां प्रश्न है, सामूहिक सुरक्षा व्यवस्था अनुमति नहीं देती। इसके विकल्प हैं शस्त्रीकरण की, दूसरा है तटस्थता की, तीसरा है उपरोक्त दोनों की, चौथा इनमें से कोई नहीं। जब हम कलेक्टिव सिक्योरिटी की बात करते हैं तो सामूहिक सुरक्षा का अर्थ होता है एक पर हमला सभी पर हमला। तो शीत युद्ध के दौरान जो नाटो, सीटो, सेंटो और वार्सा पैक्ट थे, ये सभी जो थे सामूहिक सुरक्षा पर बनाए गए सैन्य संगठन थे। तो इसमें कभी भी तटस्थता की बात, न्यूट्रलिटी की बात तो आएगी नहीं, क्योंकि एक देश पर हमला सभी पर हमला माना जाएगा। तो तटस्थता जो है वह सामूहिक सुरक्षा व्यवस्था की को अनुमति नहीं देता है, न्यूट्रलिटी उसमें नहीं होगी, शस्त्रीकरण होगा, मदद की जाएगी, एक देश के खिलाफ युद्ध सभी देशों पर युद्ध माना जाएगा। सैंतीसवां प्रश्न है, किसने कहा था ईश्वर जिसने हमें जीवन दिया उसी के हाथ उसी के साथ हमें स्वतंत्रता भी दी है? इसके विकल्प हैं Jawaharlal Nehru, M K Gandhi, Jefferson, Adam Smith. यह प्रसिद्ध कथन जेफरसन का है। जेफरसन ने कहा था ईश्वर जिसने हमें जीवन दिया उसी के साथ हमें स्वतंत्रता भी दी है। विकल्प ग इसका सही उत्तर है। अड़तीसवां प्रश्न है, एक वित्त विधेयक किसकी सिफारिश के बिना विधानसभा में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता? इसके विकल्प हैं स्पीकर यानी कि सदन का अध्यक्ष, दूसरा है राज्यपाल, तीसरा है मुख्यमंत्री, चौथा है वित्त मंत्री। जब हम वित्त विधेयक की बात करते हैं तो वित्त विधेयक बिना राज्यपाल की अनुमति से, सिफारिश से आप विधानसभा में उसे प्रस्तुत नहीं कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पर विकल्प ख राज्यपाल इसका सही उत्तर है। उनतालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से संयुक्त राष्ट्र का कौन सा अंग अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा के लिए जिम्मेदार है? इसके विकल्प हैं महासभा, सुरक्षा परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, सचिवालय। जब संयुक्त राष्ट्र संघ के अंगों की बात होती है तो सबसे जो उसका मजबूत अंग माना जाता है वह सिक्योरिटी काउंसिल माना जाता है। इसमें पांच स्थायी और दस अस्थायी सदस्य होते हैं।
और अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के लिए भी जिम्मेदार सिक्योरिटी काउंसिल को ही माना जाता है। इसमें जो पाँच स्थायी सदस्य हैं, अमेरिका, ब्रिटेन, चाइना, फ्रांस और रशिया हैं। इनको वीटो का अधिकार भी है और जो दस अस्थायी सदस्य होते हैं वो दो वर्ष के लिए चुने जाते हैं, फिर दो वर्ष के लिए पुनः मतदान होता है। चालीसवां प्रश्न प्रश्न है, भारत का सर्वोच्च न्यायालय मुख्य न्यायमूर्ति और अन्य कितने न्यायाधीशों से मिलकर बनता है? इसके विकल्प हैं पच्चीस, तैंतीस, इकतीस, छब्बीस। वर्तमान में भारत में जो मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों की संख्या है वह एक धन तैंतीस है, यानी कि एक तो मुख्य न्यायाधीश होगा और तैंतीस अन्य न्यायाधीश होंगे। इसलिए यहाँ पर विकल्प ख तैंतीस इसका सही उत्तर है। ये संख्या संसद द्वारा बढ़ाई जाती है। आपको पता होगा जब संविधान बना था उस समय एक मुख्य न्यायाधीश और सात अन्य न्यायाधीशों की व्यवस्था थी। इसको आप पढ़ लीजिएगा। भारत के संविधान द्वारा उच्चतम न्यायालय के मूल रूप से दी गई व्यवस्था में एक मुख्य तथा सात अन्य न्यायाधीश अधिनियमित किया गए थे। इस संख्या को बढ़ाने का दायित्व संसद पर है। तो कभी कभी पूछा जाता है कि सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं उनको बढ़ाने की शक्ति किसके पास है, तो वह संसद के पास है। प्रारंभिक वर्षों में न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत मामलों को सुनने के लिए उच्चतम न्यायालय की पूरी पीठ एक साथ बैठा करती थी। जैसे जैसे न्यायालय के कार्य में वृद्धि हुई, लंबित मामले बढ़ने लगे। न्यायाधीशों की मूल संख्या को आठ से बढ़ाकर उन्नीस सौ छप्पन में ग्यारह किया गया, उन्नीस सौ साठ में चौदह किया गया, उन्नीस सौ अठहत्तर में अठारह, उन्नीस सौ छियासी में छब्बीस, दो हज़ार आठ में इकतीस और दो हज़ार उन्नीस में चौंतीस किया गया। तो यानी कि इसको जो है समय समय पर बढ़ाया जाता है। इसमें एक सबसे महत्वपूर्ण बात आती है संवैधानिक पीठ की। जब कभी भी किसी मामले पर कोई विधि संबंधी मामले पर प्रश्न उठता है तो संवैधानिक पीठ बैठती है तो उसमें कम से कम पाँच न्यायाधीश होने चाहिए। तो पाँच, सात, नौ, ग्यारह विषम संख्या में न्यायाधीशों को संवैधानिक पीठ में रखा जाता है ताकि उस पर फैसला सुनिश्चित हो सके कि फैसला उस पर आना ही आना है। इकतालीसवां प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय को अपने निर्णय तथा आदेश के पुनरीक्षण की शक्ति प्राप्त है? इसके विकल्प हैं अनुच्छेद 135, अनुच्छेद 136, अनुच्छेद 137, अनुच्छेद 138। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 137 के तहत सर्वोच्च न्यायालय को अपने निर्णय तथा आदेश को पुनरीक्षण की शक्ति प्राप्त है। आपने गोलकनाथ मामला, केशवानंद भारती मामला, तो यानी कि अपने पुराने जो निर्णय है उनको सर्वोच्च न्यायालय स्वयं पलट सकता है, उसके नीचे के न्यायालय तो नहीं पलट सकते हैं। तो वो अनुच्छेद एक के तहत सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति है। बयालीसवां प्रश्न है, निम्न में से किसने पंथ निरपेक्षता यानी कि सेकुलरिज्म का आशय सभी धर्मों को राज्य द्वारा समान संरक्षण बतलाया है? इसके विकल्प हैं महात्मा गांधी, भीमराव अंबेडकर, बी एन राव, जवाहरलाल नेहरू। पंथ निरपेक्षता को सभी धर्मों को राज्य द्वारा समान संरक्षण बतलाने वाले विद्वान जवाहरलाल नेहरू हैं। विकल्प घ इसका सही उत्तर है।
तैतालीसवां प्रश्न है, प्लेटो ने निम्नलिखित पुस्तकों में किसमें मिश्रित संविधान की अवधारणा का उल्लेख किया है? इसके विकल्प हैं the Republic, the Laws, Statesman, Politics. Plato ने अपनी पुस्तक the laws में मिश्रित संविधान की अवधारणा का उल्लेख किया है। विकल्प ख सही उत्तर है। चौवालीसवां प्रश्न है, किसने कहा था कि राज्य के नीति निषेधक तत्व एक ऐसे चेक की तरह हैं जिनका भुगतान बैंक की सुविधा पर निर्भर है? इसके विकल्प हैं Jawaharlal Nehru, B N Rao, Bhimrao Ambedkar, K T Shah. यह प्रसिद्ध कथन के टी शाह है। हम जानते हैं भारतीय संविधान के अनुच्छेद 36 से लेकर इक्यावन तक राज्य के नीति निषेधक तत्वों की व्यवस्था की गई है और ये राज्य पर निर्भर करता है कि वह किन को लागू करें और किसको लागू ना करें। इनके लागू ना होने पर हम न्यायालय की शरण में नहीं जा सकते हैं, इसलिए के टी शाह ने इनको एक ऐसे चेक कहा जिसका भुगतान बैंक की सुविधा पर निर्भर है। यहाँ पर विकल्प घ सही उत्तर है। यहाँ पर जो राज्य शब्द है, राज्य शब्द की डेफिनेशन में केंद्र सरकार, राज्य सरकार, स्थानीय स्वशासन और केंद्र और राज्य के ऐसे प्राधिकरण हैं जिनको संवैधानिक ताकत मिली हुई है। पैंतालीसवां प्रश्न है, नूतन लोक प्रशासन की अवधारणा किसके साथ संबंधित है? इसके विकल्प हैं बर्कले सम्मेलन, लोक प्रशासन का प्रिंसटन संप्रदाय, फ्रैंकफर्ट संप्रदाय, मिनोब्रुक सम्मेलन। न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की अवधारणा जो जुड़ी है वह मिनोब्रुक सम्मेलन उन्नीस सौ अड़सठ से जुड़ी है। विकल्प ख इसका सही उत्तर है। छियालीसवां प्रश्न है, ग्रेप वाइन का संबंध है, इसको हम अंगूरलता बोलते हैं, अंगूरलता का संबंध है। इसके विकल्प हैं औपचारिक संप्रेषण से, लिखित संप्रेषण से, अनौपचारिक संप्रेषण से, अधोमुखी संप्रेषण से। ग्रेप वाइन यानी कि अंगूरलता का संबंध जो है वह इनफॉर्मल, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन यानी कि अनौपचारिक संप्रेषण से है। विकल्प ग इसका सही उत्तर है। सैंतालीसवां प्रश्न है, एक्स और वाई के सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किए गए? इसके विकल्प हैं Abraham Maslow, M C Gregor, Herzberg, Simon. जो एक्स और वाई सिद्धांत दिया था 1960 में डगलस एम सी ग्रेगर के द्वारा दिया गया था, यानी कि यहाँ पर विकल्प ख एम सी ग्रेगर इसका सही उत्तर है। इसको आप पढ़ सकते हैं, 1960 में डगलस एम सी ग्रेगर ने इसे दिया था। यह मानव कार्य प्रेरणा और प्रबंधन के सिद्धांत से संबंधित है। अड़चालीसवां प्रश्न है, भारत की साम्यवादी पार्टी मार्क्सवादी स्थापित हुई। इसके विकल्प हैं उन्नीस सौ चौसठ, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ साठ। भारत की जो साम्यवादी पार्टी सीपीआईएम को हम अगर लिखें तो सीपीआईएम उसको बोलते हैं, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौसठ में हुई थी। जब भारत और चीन का युद्ध हुआ था उन्नीस सौ बासठ में, उसके बाद जो साम्यवादी दल था उसके विचारों में अंतर आया, उसमें दो गुट सामने आए, एक सीपीआई जो सोवियत संघ की विचारधारा का समर्थक था, दूसरा सीपीआईएम जो चीन की विचारधारा का समर्थक रहा है। विकल्प को इसका सही उत्तर है।
उनपचासवां प्रश्न है, लेखानुदान का अर्थ है। इसके विकल्प हैं राज्यसभा द्वारा लेखागत जारी प्रस्ताव, दूसरा है वित्त मंत्री द्वारा बजट प्रस्तुत करने से पहले रखा गया प्रस्ताव, तीसरा है संसद के संयुक्त सत्र से पूर्व राष्ट्रपति के भाषण से संबंधित प्रस्ताव लाना, चौथा है यदि पहली अप्रैल से पहले बजट पारित नहीं हुआ तो व्यय करने के लिए संसद द्वारा किसी भी अनुदान की अग्रिम स्वीकृत। जब हम वोट ऑन अकाउंट की बात करते हैं तो यदि पहली अप्रैल से पहले बजट पारित नहीं होता है तो व्यय करने के लिए संसद को जो खर्च चाहिए होता है उसके लिए हम अग्रिम स्वीकृत लेते हैं, उस अनुदान को ही हम लेखानुदान कहते हैं, वोट ऑन अकाउंट कहते हैं। विकल्प घ इसका सही उत्तर है। पचासवां और अंतिम प्रश्न इस पेपर का, निम्नलिखित में से कौन यथार्थवादी संप्रदाय के साथ संबंधित नहीं है? इसके विकल्प हैं Max Weber, Edward H Carr जिसे हम ई एच कार बोलते हैं, हंस जे मार्गेंथाउ, एल्डस हक्सले। यहाँ पर मैक्स वेबर, ई एच कार और हंस मार्गेंथाउ ये तीनों यथार्थवादी विचारक हैं। एल्डस हक्सले जो हैं वह आदर्शवादी विचारक हैं। आज के इस प्रश्न पत्र में हमने 50 प्रश्नों का अध्ययन किया है। आप अन्य अभ्यास प्रश्नों का अभ्यास कर, अध्ययन करने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल से अन्य जो सेट बने हैं उनका अध्ययन कीजिएगा, क्योंकि सभी प्रश्न परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हैं और परीक्षा में इनके आने की संभावना बनी है। आज के इस प्रश्न पत्र में इतना ही। धन्यवाद।